आज नागपूर में पंडित जवाहरलाल नहरु जी की पुन्हेतिति के उसर पर एक आर्ट एक्जिबीश्यन का आयजन किया गया इस एक्जिबीश्यन का आयजन महराषटर प्रदेश-युवा-कॉंग्रेस की और से नहरु जी के कारे का दर्शन करने के उद्धेश से किया गया है आज नागपूर में पंडित जवारलाल नहरु जी की पुन्यतिती के उपलक्ष में महाराष्टर प्रदेश युवा कॉंग्रेस की ओर से एक एक्जिबिशन का आयोजन किया गया जिसमें नहरु जी ने अपने संपूर्णे जीवनकाल में देश के लिए जो कारिय की है उसे दर्शाय गया है इस एक्जिबिशन के लिए पशुवर क्रिडा मंतरी सुनिल केदार नागपूर शहर कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष विकास ठाकरे नागपूर जीला कॉंग्रेस कमिटे के अध्यक्ष राजेंद्र मुलग और सभी प्रमुक पदादिकारी उपस्तित थे इस आर्ट एक्जिबिशन का आयोजन महराष्टर प्रदेश युवा कॉंग्रेस के अध्यक्ष कुनाल राउत इनके नेतरुत्व में किया गया महराष्टर प्रदेश युवा कॉंग्रेस के ओर से जनता को यह अपिल की गई है कि सभी इस एक्जिबिशन में आये जिससे आने वाली पिड़ी को भी निहरुजी के कारे के बारे में जानकरी प्राप्त होगी दिखाया गए पुरव प्रदेश लीं में आज इस प्रदेशनी के लिए महराष्टर 支持 नाकपूर शहर कांगोस कमीटे के आतेक्षा विकाट अक्रेश जिल्ला कांगोस कमिटे के आतेक्षा मिलक जी तुक आतेक्षा अ distracting दिटह होसे परमुक पतेदिकारे दारा जो किये गया कारिया वो देखिए और आज आने वाले देश के जो भाईश्य है उनके लिए अच्छा एक एक्जिविट्य है मेरा नाम आसिफ साधिक सेक महा सच्यू महाराष्ट्र पदेशियों कॉंग्रेस आज 27 मही को क्यलते है नहरु जी कि पुनितिती के असर पे एक आर्किटक ऑफ इंडिया करके क्यलते है जो नहरु जी ने इस देश को बनाने में मदद की थी उस चीछ की हमने चित्र के उनकी कर उनकी जीवन के मा जीवन की कथा उसे एक्जिविशन में लगाई है जिससे हम जनता को दिखाना चाहते है कि नहरु जी ने देश के लिए क्या काम किया है और देश के लिए उन्होंने क्या योगदान दिया है उसी इससे पर हम लोगों को बताना चाहते है कि और उन्होंने साइन्स का आईरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार अभियुदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महा पुष्प सोसाइटी शताबदी नगर चौक से मनीश नगर रोड नागपूर